हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही टेस्टी सा यमी सा एक रिफ्रेशिंग सा जूस जो कि है mango shake. और mango shake दोस्तों गर्मियों में बहुत ही अच्छा लगता है। आजकल गर्मियाँ आ गई हैं और गर्मियों में बहुत ही मीठा मीठा सा आम आ रहा है, तो उसका mango shake बनाइए। लोग मैंगो लस्सी भी बनाते हैं जिसके अंदर दही डालते हैं, पर हमने यहाँ दूध का बनाया है तो मिल्क shake जो होता है जैसे होता है वैसे बनता है ये mango shake. तो इसके ऊपर कुछ गार्निश करेंगे हम बादाम, पिस्ता और उस किशमिश का। तो ड्राई फ्रूट आपके पास जो भी हो आप उसे डाल सकते हैं। तो एक बार ये ठंडा ठंडा चिल्ड सा mango shake एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सर्व कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। गर्मियों का सीजन चल रहा है दोस्तों, खाने का वैसे भी मन नहीं करता तो पीने का मन करता है। तो ऐसी रिफ्रेशिंग सी जूस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए अच्छे अच्छे से वीडियो लाता रहूँ और आप बनाते रहिए और गर्मियों का एंजॉय करते रहिए। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे लिए हैं आम, और आम मैंने लिए हैं यहाँ छोटे वाले। तो सबसे पहले इसे अच्छे से वॉश कर लेना है, वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है। तो उसके बाद ये हम छिलका उतारेंगे इसका, और ध्यान रखिएगा दोस्तों छिलका बहुत ही हल्का उतारना है इसका, बिल्कुल पतला पतला छिलका उतारना है, एकदम मोटे से छिलका मत उतारिएगा, नहीं तो फिर सारा आम उसी के साथ चला जाएगा। तो इस तरह से आप हल्के हल्के हाथ से इसके छिलके को उतार लेंगे। तो गर्मियों के सीजन में दोस्तों आम का mango shake पीना बहुत ही मज़ेदार लगता है, और आप वैसे चाहें तो वैसे भी खा सकते हैं। एक वीडियो मैंने वैसे भी डाली है मैंगो की, तो उस तरह से भी अगर आप सर्व करेंगे ना तो बहुत ही मज़ा आता है, और इसे ठंडा करके खाएंगे तो मज़ा ही आ जाता है। तो mango shake किसको पसंद नहीं है। तो अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही ईजी तरीके से बनेगा। कई लोग जो बनाते हैं वो मैंगो की लस्सी बनाते हैं जिसके अंदर दही वगैरह भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम दूध से mango shake बना रहे हैं, तो ये mango shake जो बनता है ना ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो कुछ चीनी डालेंगे हम इसके अंदर थोड़ी सी, तो इस तरह से इसे अच्छे से पील कर लेंगे। तो हल्के हाथ से ही पील करना है इसे ताकि ज़्यादा छिलका ना उतरे, अगर ज़्यादा छिलका उतरेगा तो सारा आम वेस्ट हो जाएगा। तो चलिए इस तरह से मैंने दोनों आम के छिलके उतार लिए हैं। तो अब हम कर लेंगे इसकी कटिंग। तो इस तरह से काट लेंगे, तो रफली चॉप करना है इसको क्योंकि हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो इस तरह से काट लेंगे इसे। तो यहाँ जो है ना आम आप चाहे छोटे वाले लीजिए चाहे बड़े वाले लीजिए, पर ये ध्यान रखिए थोड़ा सा अगर आप उसे खुशबू लेके देखेंगे ना तो आम का पता चल जाता है कि वो मीठा है या खट्टा है। तो इस तरह से अगर आम लेंगे ना तो बहुत ही अच्छा आम आएगा आपके पास। तो यहाँ पे जो है ना मैं इसका अच्छे से पील कर लूँगा इसे।
तो ये दूसरे वाले को भी इसी तरह से रफली चॉप कर लेंगे क्योंकि इसे ग्राइंड करेंगे। तो इस तरह से मोटा मोटा ही काटेंगे। आप चाहें तो छोटा काट सकते हैं, वैसे तो मोटा मोटा ही काटते हैं। और दोस्तों एक बात और है कि जैसे आप इसका छोटे छोटे आम के जो है ना छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए, क्योंकि जब MANGO SHAKE बनता है तो उसके ऊपर से डालने का भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है ये। और खाने में तो मज़ा ही आ जाता है, साथ में खाना हो जाता है और साथ ही में पीना हो जाता है MANGO SHAKE का। तो इस तरह से कटिंग कर लेंगे, इसके छिलके उतार के अच्छे से कटिंग कर लेनी है इसकी। तो यहाँ पे मैंने दोनों आम के छिलके उतार लिए हैं और कटिंग कर लिए। ये मैं तीन से चार लोगों के लिए बना रहा हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा के लिए बनाएँगे तो आप आम और क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं और अच्छे से ग्राइंड करेंगे। और ग्राइंड कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले जो है ना हम आम को ही ग्राइंड करेंगे, इसमें अभी हम दूध मिक्स नहीं करेंगे। अगर आप दूध मिक्स करोगे तो उसमें लम्स रह जाएँगे और आम आपका अच्छे से ग्राइंड नहीं होएगा। तो सबसे पहले करना ही क्या होता है, सबसे पहले आम को आप ग्राइंड कर लीजिए इस तरह से। तो चलिए लिड लगाते हैं और कर लेते हैं इसको अच्छे से ग्राइंड। तो यहाँ ढक्कन लगा देंगे। तो सबसे पहले अभी हमें इसे ना बर्फ़ डालनी है, ना पानी डालना है, ना दूध डालना है। तो पहले सिर्फ ऐसे ही ग्राइंड करेंगे। अगर हल्का हल्का सा आपको लगेगा कि मोटा मोटा रह रहा है तो इसमें हल्का हल्का सा दो चम्मच तीन चम्मच आप इसमें दूध डाल सकते हैं। तो फिर उसको घुमा दीजिए। तो ये आराम से हो जाता है, इजी तरीके से हो जाता है। तो सबसे पहले इसका पल्प बन, बनाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद कुछ भी इसमें मिक्स करो, चीनी करो और उसके बाद फिर हम पहले बर्फ़ डालेंगे, बर्फ़ के साथ पीसेंगे। आप चाहें तो इस टाइम पे भी बर्फ़ डाल सकते हैं इसके अंदर। तो ये बर्फ़ के साथ आप इसे पीस सकते हैं, तो ग्राइंड अच्छे तरीके से हो जाएगा, बहुत ही अच्छा जाएगा। तो यहाँ पे मैं देखिए थोड़ा सा पानी डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं ठंडा ही पानी डालूँगा, गर्म बिल्कुल भी मत डालिएगा। तो इसको फिर से घुमा देंगे। तो अच्छे से घुमाएँगे ताकि इसका पल्प जो है ना बहुत ही अच्छे से बन जाए। तो चलिए देखते हैं इसको दोबारा खोल के। तो यहाँ हमारा ग्राइंड हो चुका है ये। तो यहाँ पे मैं देखूँगा तो ये देखिए बनकर तैयार हो गया है, ये पल्प अच्छा बन गया है इसका। तो अब मैं इसमें डालूँगा थोड़ी सी आइस ताकि ये बहुत सा चिल्ड सा बने और बहुत ही टेस्टी लगता है ठंडा ठंडा MANGO SHAKE दोस्तों। तो यहाँ पे मैं डाल लूँगा कम से कम एक ट्रे मैंने इसमें बर्फ़ डाल दी है। तो बर्फ़ डालने के बाद मैं इसमें डालूँगा चीनी। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। पहले आप MANGO को थोड़ा सा चख के देख लीजिएगा आपका MANGO खट्टा है या मीठा है, तो उस हिसाब से फिर आप चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं इसे बंद करके दोबारा चलाऊँगा।
तो एक फाइन सी प्यूरी बनाएँगे तो फिर इसके अंदर हम डालेंगे दूध और दूध के साथ जब हम फिर इसे मिक्स करेंगे ना तो ये बिल्कुल मिक्स हो जाएगा और बिल्कुल भी लम्स इसके अंदर नहीं रहेंगे। तो चलिए ये देखिए पल्प हमारा बनकर तैयार हो गया। तो यहाँ पे मैं डालूँगा दूध। तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखिए, अगर आपके पास कच्चा दूध हो तो कच्चा दूध भी डाल सकते हैं और अगर आपने पका रखा है उसके बाद ठंडा कर लिया है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दूध डाल दिया है कम से कम एक से डेढ़ कप। तो एक से डेढ़ कप डालने के बाद अब इसे हम फिर से चला देंगे। तो चलाने के बाद दोस्तों बनकर ये तैयार हो जाता है, बहुत ही टेस्टी सा ठंडा सा mango shake. और गर्मियों का सीज़न आ गया है और गर्मियों में धूप बहुत होती है बाहर, तो आपको ठंडा ठंडा घर पे ही ये mango shake बना के पीजिए और कहीं बाहर जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर आया है इसके अंदर। तो अभी मैं इसमें दूध थोड़ा सा जो हमारे ढक्कन में लगा रह जाता है ना, तो उसमें भी डाल के हिला के इसे अच्छे से इसको एक बार फिर से चला लूँगा। तो दूध की क्वांटिटी धीरे धीरे करके डालिएगा, एकदम से सारी मत डाल दीजिएगा। कई बार जो होता है shake पतला हो जाता है, कई बार गाढ़ा रह जाता है, तो क्वांटिटी जो है ना दूध की वो उस हिसाब से डालिएगा। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया बहुत ही टेस्टी सा ठंडा ठंडा सा mango shake. तो इसे सर्व करते हैं। बहुत ही सिंपल होता है दोस्तों, अब आप इसे घर पे बनाइए, बहुत ही इंजॉय कीजिए और गर्मियों के मज़े लीजिए इसमें। तो लीजिए बनकर तैयार है, देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर आया है और करते हैं इसे सर्व। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक गिलास, तो गिलास में इसको डाल लेंगे। तो देखिए बिल्कुल रनी होता है ये बैटर, बिल्कुल इस तरह का होना चाहिए। तो बनकर तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी सा ठंडा ठंडा सा mango shake. तो इसको हम गार्निश करेंगे कुछ बादाम, कुछ पिस्ता और कुछ किशमिश के साथ। तो आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट हो, काजू हो, बादाम हो, पिस्ता हो, जो भी हो आप इस पर डाल सकते हैं। तो लीजिए बनकर तैयार है बहुत ही टेस्टी सा यम्मी सा mango shake. एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एक बार ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।